अस्सलाम guys, welcome back to my channel. Guys, आज हम बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पे बात करने वाले हैं। गाइस, शायद वो प्रॉब्लम आपके साथ भी हो सकती है, शायद या शायद आप भी उस प्रॉब्लम को फेस कर रहे होंगे। गाइस, कल एक स्टूडेंट मेरे पास आया जिसका 12 दिन से वो कंटिन्यूअसली Painkiller ले रहा है। वजह क्या है उसको ये भी पता नहीं। वेट उठाने के कारण उसकी जो रोटेटर कॉफ यानी शोल्डर में कुछ प्रॉब्लम आई थी, तो उसको हल्का सा पेन होता था। 12 दिन पहले उसके साथ ऐसा हुआ, तो 12 दिन से वो Painkiller खा के एक्सरसाइज के लिए आता है और पेन क्यों है ये उसको पता नहीं। गाइस, आपके साथ भी ऐसा हो सकता है, चाहे आप वेट कहीं पे वेट उठाने के कारण या कुछ और वजह हो सकती है, आपके किसी भी जॉइंट में पेन होगा तो आप भी दवाई यानी Painkiller ले रहे होंगे, जो कि आपकी सेहत के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। तो उनकी बात सुनने के बाद मैंने सोचा कि मैं आपको भी ये चीज़ें मैं आपके साथ भी शेयर करूँ, शायद आपके साथ भी ये प्रॉब्लम हो। तो किसी भी Painkiller को कंज्यूम करने से पहले इंसान को ये चीज़ सोचना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, यानी कि वो पेन हो क्यों रहा है, उस चीज़ को आइडेंटिफाई करना, उस चीज़ को फाइंड आउट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि पेन का काज क्या है। देखिए, पेन इंसान के लिए बहुत हेल्पफुल है। पेन हेल्पफुल क्यों है? जब आपको पेन होता है तो आपको पता चलता है कि आपको चोट आई है, यानी आपका जो सिग्नल सिस्टम है, यानी आपका जो सेंट्रल नर्वस सिस्टम है वो सही से काम कर रहा है। अब कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनका सेंट्रल नर्वस सिस्टम वीक है, सही से काम नहीं करता है, उनको चोट भी आती है, ब्लड भी निकलता है, लेकिन उनको पता नहीं होता। तो वो बहुत बड़ी समस्या है उन लोगों के लिए जिनको पेन फील नहीं होती। तो अब जब आपको पी पेन हो रहा है तो बहुत अच्छा है आपकी बॉडी के लिए, क्योंकि आपको बॉडी सिग्नल दे रही है, आपके माइंड को सिग्नल दे रही है कि यहाँ पे कोई दिक्कत है, किसी भी पार्ट में कोई दिक्कत है, तो उसको ठीक करने की कोशिश करो। बट आप क्या करते हैं, आप Painkiller लेके उस चीज़ को अवॉइड कर देते हैं। Painkiller का काम क्या है? Painkiller जब आप लेते हैं तो वो सिग्नल सिस्टम को ब्लॉक कर देता है, मतलब आपके माइंड को सिग्नल नहीं मिल रही है कि आपकी बॉडी में कहीं पे चोट आई है या आपकी बॉडी को कोई दिक्कत है या आपके जॉइंट को कोई दिक्कत है। ये समझने वाली बात है जब आप Painkiller लेते हैं। लेकिन जब कभी ऐसी पेन होती है तो आप बर्दाश्त नहीं कर पाते या कि टॉलरेंस लेवल से बहुत ज़्यादा हो, आप टॉलरेट नहीं कर पाते, तो उस टाइम आप डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन से आप कोई Painkiller ले सकते हैं। बट अगर नॉर्मल चीज़ है, आपको कोई शोल्डर में दिन थोड़ी बहुत दिक्कत आई है, तो इसके लिए आपको रिकवरी के लिए टाइम देना है इसको, यानी आपने रेस्ट करना है, अच्छी जो मेडिकल फैसिलिटी यानी किसी डॉक्टर के पास जाके उसे ट्रीटमेंट लेना है, इसको रेस्ट देना है, कंप्रेस करना है, तो इसको ठीक करना है, ठीक है। दर्द को छुपाना नहीं होता है, दर्द को ठीक करना होता है। यानी कि अगर कोई प्रॉब्लम है तो इसका ट्रीटमेंट करो, न कि Painkiller लेके इसको अवॉइड करो। उससे क्या होगा कि ये दिन ब दिन बढ़ेगा, ठीक है। मेरे एक स्टूडेंट ने मुझसे रिसेंटली, कल ही मेरे उसके साथ बात हो गई, उसने मुझे कहा कि बारह दिन से मैं कंटिन्यूसली Painkiller ले रहा हूँ, Painkiller लेने के बाद मैं एक्सरसाइज करता हूँ, तो एक्सरसाइज जब ख़त्म होती है, यानी कि Painkiller का जो असर जब ख़त्म होता है एक्सरसाइज के बाद, तो मुझे फिर से ज़्यादा पेन होने लगती है। तो रीज़न क्या है कि रीज़न यही है कि आपकी जॉइंट के अंदर कोई दिक्कत है, ठीक है, बट आप उसको अवॉइड कर रहे हो, आप उसको इग्नोर कर रहे हो, जो कि आपके लिए बहुत ही हार्मफुल है आपकी बॉडी के लिए। आप उसको क्योर करो, आप उसको ट्रीटमेंट अच्छे से करो, कॉज ढूंढो कि कॉज क्या है, प्रॉब्लम पेन का कॉज क्या है। जब आपको कॉज पता चलेगा तो पेन अपने आप चली जाएगी, ठीक है। तो Painkiller उस टाइम इस्तेमाल करो जब ज़रूरत हो, ठीक है। तो पेन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर पेन होगी तो that means आपको पता चल जाएगा, आपकी बॉडी आपको वार्न करेगी, सिग्नल करेगी कि आपकी जो किसी बॉडी पार्ट में कोई दिक्कत है, कोई प्रॉब्लम चल रही है। तो पेन का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एंड पेन क्या हो कि पेन एक साइन है। साइन किस चीज़ का है कि आपकी बॉडी ने हील करना शुरू किया, ठीक है, प्रॉब्लम को ठीक करना शुरू किया, तब भी पेन होती है। तो कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनको पेन बिल्कुल भी नहीं होता, तो उनका जो सिग्नल सिस्टम है वो बहुत वीक होता है, मतलब उनको बहुत बड़ी प्रॉब्लम होती है, ठीक है। अगर आपको पेन हो रहा है तो उसका कॉज ढूंढो कि पेन क्यों हो रहा है, तो फिर उसको अच्छे से ट्रीट करो। अच्छे से ट्रीट करने के बाद फिर आपका जो जॉइंट है या कोई भी आपकी जो इंजरी है वो अच्छे से ठीक होगा और पेन भी नहीं होगा और आपको ज़्यादा Painkiller खाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। सो गाइस, ये मैंने इसलिए बनाया, मैंने सोचा कि शायद आप में से भी किसी के को ऐसी प्रॉब्लम हो, कोई ऐसी चीज़ें कर रहा हो, तो बेटर है कि आप पेन के काज को ढूंढे, उसको आइडेंटिफाई करें, उसको अच्छे से ट्रीट करें, तो फिर आपको Painkiller लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। क्योंकि Painkiller की जो साइड इफ़ेक्ट है वो बहुत ज़्यादा है, आपके लीवर को डैमेज करते हैं, आपके ओवरऑल बॉडी को डैमेज करती हैं। सो बेटर है कि आप अच्छे से ट्रीट करो, रेस्ट करो, रिकवरी के लिए बॉडी को टाइम दो। सो गाइस thank you. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो शेयर ज़रूर करना, क्योंकि आगे भी बहुत सारे लोग हैं जिनको ये प्रॉब्लम होगी, तो शायद हमारी इस छोटी सी वीडियो से उनको थोड़ा बहुत हेल्प मिल जाए। Thank you.